मन की बात का ये 91 वाप एपिसोड है हम लोगों ने पहले इतनी सारी बाते की है अलग अलग विशों पर अपनी बात साजा की है लेकिन इस बार मन की बात बहुत खास है इसका कारण है इस बार का स्वतंतरता दिवस जब भारत अपनी आज़ादी के 75 वर्ष पूरे करेगा हम सभी बहुत अदभूत और एतिहासिक पल के गवाँ बनने जा रहे हैं इश्वर ने यह हमें बहुत बड़ा सौभागे दिया है आप भी सोचिए अगर हम गुलामी के दौर में पैदा हुए होते तो इस दिन की कलपना हमारे लिए कैसी होती गुलामी से मुक्ती की वो तड़प पराधिनता की बेडियों से आज़ादी की वो बैचेडी कितनी बड़ी रही होगी वो दिन जब हम हर दिन लाखों लाख देशवासियों को आज़ादी के लिए लड़ते जूजते बलिदान देते देख रहे होते जब हम हर सुबह इस सपने के साथ जग रहे होते कि मेरा हिंदुस्तान कब आज़ाद होगा और हो सकता है हमारे जीवन में वो भी दिन आता जब बंदे मात्रम और भरत मा की जय बोलते हुए हम आने वाली पीडियों के लिए अपना जीवन समर्पित कर देते हैं जवानी खपा देते हैं साथियों 31 जुलाई याने आजी के दिन हम सभी देश्वासी शहीद उदम सीजी की शाहादत को नमन करते हैं मैंसे अन्य सभी महान करांतिकारियों को अपनी विनम्र स्रद्धांजली अर्पित करता हूं जिनोंने देश के लिए अपना सर्वस्व नियोशावर कर दिया साथियों मुझे देखकर बहुत खुशी होती है कि आज आजी का अमरित महुत्सव एक जनांदोलन का रूप ले रहा है सभी खेत्रों और समाज के हर वर्क के लोग इससे जुड़े अलग-अलग कारकम में हिस्सा ले रहे हैं ऐसे ही एक कारकम इस महिने की शुरुवात में मेगाले में हुआ मेगाले के बहदूर योध्धा यू टिरोथ सींजी की पुन्यतिधी पर लोगों ने उन्हें याद किया टिरोथ सींजी ने खासी हिल्स पर नियंत्रण करने और वहां की संस्कृति पर पहार करने की अंगरेजों की साजीस का जमकर विरोथ किया था इस कारकम में बहुत सारे कलाकारों ने सुन्दर प्रस्तितिया दी इतियास को जिन्दा कर दिया इसमें एक कार्निवल का आयुजन भी किया गया जिसमें मेघाले की महान संस्कृति को बड़े ही खुबसूरत तरीके से दर्चाया गया अब से कुछ हपते पहले करनाटका में अमृता भारती कंडडार थी नाम का एक अनूठा अभियान भी चलाया गया इसमें राज की पचतर जगों पर आजहादी के अमृत महुत सव से जुड़े बड़े भव्यकारकम आयुजित किये गए इनमें करनाटका के महान सोतंतरता सेनानियों को याद करने के साथ ही स्थानी ये साहितिक उप्रब्दियों को भी सामने लाने की कोशिस की गई साथियों इसी जुलाई में एक बहुती रोचक प्रयास हुआ है जिसका नाम है आजहादी की रेल गाड़ी और रेल्वे स्टेशन इस प्रयास का लक्ष है कि लोग आजहादी की लड़ाई में भारतिय रेल की भुमी का कुछ जाने देश में अनेक ऐसे रेल्वे स्टेशन है जो स्वतंतरता अंधुलन के इतिहास से जुड़े है आप भी इन रेल्वे स्टेशनों के बारे में जानकर हैरान होंगे जार्खन के गोमो जंक्षन को अब आधिकारी ग्रूप से नेताजी सुभास जंद्रबो जंक्षन गोमो के नाम से जाना जाता है जानते हैं क्यों दरसल इसी स्टेशन पर काल का मेल में सवार होकर नेताजी सुभास ब्रिटिस अपसरों को चक्मा देने में सफ़र रहे थे आप सभी ने लखनों के पास काकोरी रेल्वे स्टेशन का नाम भी जरूर सुना होगा इस स्टेशन के साथ राम प्रसाद बिस्विल और अस्फाक उल्ला खान जैसे जाबाजों का नाम जुड़ा है यहां ट्रेंज से जा रहे हैं अंग्रेजों के खाजाने को लूट कर बीर करांती कारियों ने अंग्रेजों को अपनी ताकत का परिश्य करा दिया था आप जब कभी तमिल नाडू के लोगे से बात करेंगे तो आपको थुथुकुड़ी जिले के वांची मनियाची जंक्षन के बारे में जानने को बिलेगा यह स्टेशन तमिल स्वतंतरता सेना नी वांची नाथन जी के नाम पर है यह वही स्थान है जहाँ पचीज साल के वांची ने ब्रिटिश कलेक्टर को उसके किये की सजादी थी साथियों यह लिश्ट काफी लंबी है देश भर के 24 राज्यों में फैले ऐसे 75 रेल्वे स्टेशनों की पहचान की गई है इन 75 स्टेशन को बहुती खुबसूर्ती से सजाय जा रहा है इनमें कई तरह के कारेकमों का भी आयोजन हो रहा है आपको भी समय निकाल कर अपने पास कैसे अइतियासिक स्टेशन पर जरूर जाना चाहिए आपको स्वतंतरता अंदोलन के ऐसे इतियास के बारे में विस्तार से पता चलेगा जिन से आप अंजान रहे हैं मैं आज पास के स्कूल के विध्यार्थियों से आगरा करूँगा टीचर से आगरा करूँगा कि अपने स्कूल के छोटे-छोटे बच्चों को ले करके जुरूर स्टेशन पे जाए और पूरा घटना क्रम उन बच्चों को सुनाए, समझाए मेरे पहरे देशवासियों, आज हाजी के अमरुत महोसव के तहत 13 से 15 अगस तक एक स्पेक्शल मुमेंट हरगर तिरंगा, हर घर तिरंगा का अयोजन किया जा रहा है, इस मुमेंट का हिस्सा बनकर 13 से 15 अगस तक आप अपने घर पर तिरंगा जरूर फैराएगे या उसे अपने घर पर लगाएगे तिरंगा हमें जोडता है हमें देश के लिए कुछ करने के लिए प्रेरिद करता है मेरा एक सुझा ये भी है कि दो अगस से पंद्रा अगस तक हम सभी अपनी सोचल मेडिया प्रोफाइल पिक्चर में तिरंगा लगा सकते हैं वैसे के आप जानते हैं दो अगस का हमारे तिरंगे से विशे सम्मन्द भी है इसी दिन पिंगली वेंकया जी की जन्मजेंती होती है जिनों ने हमारे राष्ट्रिय द्वज को डिजाइन किया था मैं उन्हें आदर पूर्वक्सतर धांजली अर्पित करता हूँ अपने राष्ट्रिय द्वज के बारे में बात करते हुए मैं महान करांतिकारी मेडम कामा को भी याद करूँगा तिरंगे को आकार देने में उनकी भूमी का बेहत महत्वपुन रही है ताथियों आज हाजी के अमरित महोत्से में हो रहे इन सारे आयोजनों का सबसे बड़ा संदेश्ट यही है कि हम सभी देश्वासी अपने करतवे का पूरी निश्चा से पालन करें तभी हम उन अन गिने थोतंतरता सेनानियों का सपना पूरा कर पाएंगे उनके सपनों का भारत बना पाएंगे इसलिए हमारे अगले पचीश सान का यह मृतकार हर देश्वासी के लिए करतवे काल की तरह हैं देश को आजहात कराने हमारे वीर सेनानी हमें यह जिम्मेदारी दे कर गए हैं और हमें इसे पूरी तरह निभाना है मेरे प्यारे देश्वासीों कोरोना के खिलाब हम देश्वासी के लड़ाई अब भी जारी है पूरी दुनिया आज भी जूज रही है होलिस्टिक हेल्थ केर में लोकों की बढ़ती रूची ने इसमें सभी की बहुत मदद की है हम सभी जानते हैं कि इसमें भारतिय पानपारिक प्रद्धतियां कितने उप्योगी है कोरोना के खिलाब लड़ाई में आयूश ने तो वैस्विक स्तर पर एहम भूमी का निभाई है दुनिया भर में आयूरवेत और भारतिय आउस्दियों के प्रती आकर्शन बढ़ रहा है ये एक बड़ी वज़े है कि आयूश एक्सपोर्ट में रिकॉर्ड तेजी आई है और ये भी बहुत सुखद है कि इस खितने में कई नए स्टार्ट अप्स भी सामने आ रहे हैं हाली में एक ग्लोबल आयूश इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन समीट हुई थी आप जानकर हैरान होंगे कि इसमें करीब दस हजार करोड रुपिये के इन्वेस्टमेंट प्रपोजल्स मिले हैं एक और बड़ी एहम बात ये हुई है कि कोरोना काल में आउश दिये पोधों पर रिसर्च में भी बहत वृत्ति हुई है इस बारे में बहुत सी रिसर्च स्टडिस पभिश हो रही है निश्दिर रुप से एक अच्छी शुरुवात है साथियों देश में विविन प्रकार के आउश दिये पोधों और जड़िबुटियों को लेकर एक और बहतरीन प्रयास हुआ है अभी अभी जुलाई महिने में इंडियन वर्चुल हर्वेरियम को लॉंच किया गया यह इस बात का भी उदारन है कि कैसे हम डिजिटल वर्ल का इस्तमाल अपनी जड़ों से जुड़ने में कर सकते हैं इंडियन वर्चुल हर्वेरियम प्रिजर्व प्लांट्स या प्लांट प्लांट्स की डिजिटल इमेजीज का एक रोचक संग्रह है जो की वैप पर फिली अभेलेबल है इस वर्चुल हर्वेरियम पर भी लाग से अधिक स्पेसिमेंज और उनसे जोड़ी साइंटिफिक इन्फरमेशन उपलब्द है वर्चुल हर्वेरियम में भारत की बॉट्रोनिकल डावरसिटी की सम्रुद्ध तस्वीर भी दिखाई देती है मुझे विश्वास है इंडियन वर्चुल हर्वेरियम भारतिय वनस्पतियों पर रिसर्च के लिए एक इंपोर्टन रिसोर्स बनेगा मेरे पैरे देश वासियों मन की बात में हम हर बार देश वासियों की ऐसी सफलताओं की चर्चा करते हैं जो हमारे चहरे पर मिठी मुस्कान बिखेर देती हैं अगर कोई सक्से स्टोरी मिठी मुस्कान भी बिखेरे और सुआद में भी मिठास बरे तब तो आप इसे जरूर सोने पर सुआ का कहेंगे हमारे किसान इन दिनों शहत के उपादन में ऐसा ही कमाल कर रहे हैं शहत की मिठास हमारे किसानों का जीवन भी बदल रही हैं उनकी आई भी बढ़ा रही हैं हर्याना में यमना नगर में एक मदुमक्खी पारग साथी रहते हैं सुभास कमबोज जी सुभास जी ने वैज्यानित तरीके से मदुमक्खी पारण का प्रशिचन लिया इसके बाद उन्होंने केवल छे बॉक्स के साथ अपना काम शुरू किया था आज वो करीब दो हजार बॉक्सिस में मदुमक्खी पारण कर रहे हैं उनका शहत कई राज्यों में सप्लाई होता है जम्मू के पल्ली गाओं में विनोत कुमार जी भी डेड़ हजार से जादा कोलोनियों में मदुमक्खी पारण कर रहे हैं उन्होंने पिछले साल रानी मक्खी पारण का प्रक्षिक्षन लिया है इस काम से वो सालाना 15 से 20 लाख रुपी कमा रहे हैं करनाटका के एक और किसान है मदुकेश्वर हेगडे जी मदुकेश्वर जी ने बताया कि उन्होंने भारत सरकार से 50 मदुमक्खी कलोनियों के लिए सब्सिडिली थी आज उनके पास 800 से जादा कलोनिया है और वो कई टन शहद बेचते हैं उन्होंने अपने काम में इन्नोवेशन किया और वो जामुन शहद तुल्ची शहद आमला शहद जैसे बारस्पतिक शहद भी बना रहे हैं मदुकेश्वर जी मधूत पादन में आपके इन्नोवेशन और सफर्ता आपके नाम को भी सार्थक करती है साथियों आप सब जानते हैं कि शहद को हमारे पारंपारिक स्वास्त विज्ञान में कितना महत्व दिया गया है आविवेद गरंथों में तो शहद को अमरित बताया गया है शहद न केवल हमें स्वाद देता है बलकि आरोग्य भी देता है शहद उत्पादन में आज इतनी अधिक संभावना हैं कि प्रफेशनल पढ़ाई करने वाले युवा भी इसे अपना स्वारोजगार बना रहे हैं ऐसे ही एक युवा है यूपी में गुरोपूर के निमिच से निमिच जी ने बिटेक किया है उनके पीता भी डॉक्टर है लेकिन पढ़ाई के बाद नौकरी की जग़ निमिच जी ने स्वारोजगार का हैसला लिया उन्होंने शहद उत्पादन का काम शुरू किया क्वालिटी चेक के लिए लख्रहों में अपने एक लेब भी बनवाई निमिच अप्शहद और बी वैक से अच्छी कमाई कर रहे हैं और अलग-अलग राज्य में जाकर किसानों को प्रसिछित भी कर रहे हैं ऐसे युवाओं की महनत से ही आदेश इतना बड़ा सहद उत्पादक बन रहा है आपको जानकर खुशी होगी कि देश से शहद का निरियाद भी बढ़ गया है देश ने नेशनल बी किपिंग एंड हनी मिशन जैसे अभ्यान चलाए किसानों ने पूरा परिश्रम किया और हमारे शहद की मिठास दुनिया तक पहुँचने लगी अभी इस ख्षेतर में और भी बड़ी संभावनाय मोजुद है मैं चाहूंगा कि हमारे युवा इन अवसरों से जूड कर उनका लाब ले और नई संभावनाओं को साकार करे मेरे पहरे देश्वासियों मुझे हमाचल प्रदेश से मन की बात के एक सुरुता स्रिमान आशिश बहल जी का एक पत्र मिला है उन्होंने अपने पत्र में चमबा के मिंजर मेले का जिक्र किया है दरसर मिंजर मक्य की फूलों को कहते हैं जब मक्य में मिंजर आते हैं तो मिंजर मेला भी मनाय जाता है और इस मेले में देश भर के परियाटक दूर दूर से हिस्सा ले निकली आते हैं संयोग से मिंजर मेला इस समय चल भी रहा है आप अगर हिमाचल गुमने गए हुए है तो इस मेले को देखने चम्बा जा सकते है चम्बा तो इतना खुबसुरत है कि हां के लोग गीतों में बार-बार कहा जाता है चम्बे एक दिन ओना कने महीना रहना यानि जो लोग एक दिन के लिए चम्बा आते हैं वे इसकी खुबसुरती देखकर महीने भर यहां रह जाते हैं साथियों हमारे देश में मेलों का भी बड़ा सांस्कृतिक महत्वरा है मेले जन मन दोनों को जोडते हैं हिमाचल में वर्षा के बाद जब खरिप की फसले पकती हैं तब सितंबर में शिमला, मंडी, कुल्लू और सोलन में सैरी या शैर भी मनाये जाता है सितंबर में ही जागरा भी आने वाला है जागरा के मेलों में महासु देवता का आहवान करके विसु गीद गाये जाते हैं महासु देवता का ये जागर हिमाचल में शिमला, किंदोर और सिर्मोर के साथ सांग उत्राखन में भी होता है साथियों, हमारे देश में अलग-अलग राज्यों में आदिवासी समाज के भी कई पारमपारिक मेले होते हैं इन में से कुछ मेले आदिवासी संस्कृति से जुड़े हैं तो कुछ का आयोजन आदिवासी इतिहास और विरासत से जुड़ा है जैसे कि आपको अगर मोखा मिले तो तिलंगना के मेडारम का चार दिवस्य समक का सरलंबा जात्रा मिला देखने जरूर जाईए इस मेले को तिलंगना का महाकुम कहा जाता है सरलम्मा जात्रा मेला दो आदिवासी महला नाईकाउं समक्का और सरलम्मा के सम्मान में मनाय जाता है ये तेलंगना ही नहीं बलकि छत्तिसगर्ट, महाराष्ट और आंधर प्रदेश के कोया आदिवासी समुदाय के लिए आस्ता का बड़ा केंद्र है आंधर प्रदेश में मारी दम्मा का मेला भी आदिवासी समाज की मानिताओं से जुड़ा बड़ा मेला है मारी दम्मा मेला जेश्ट अमावासय से असाड अमावाशय तक चलता है और यहां का आदिवासी समाज इसे शक्ति उपासना के साथ जोडता है यहीं पुर्वी गोदावरी के पेद्दापुरम में मरीदम्मा मंदीर भी है इसी तरह राजस्तान में गरासिया जन्जारती के लोग वैशाख सुकलच चतुरदर्ची को सियावा का मेला या मनखारो मेला का आयुजिन करते हैं 36 गण में बस्तर के नाराणपूर का मावली मेला भी भावत खास होता है पास ही मद्द प्रदेश का भगोरिया मेला भी खुब प्रसिद्ध है कहते हैं कि भगोरिया मेले की शुरुवात राजा भोच के समय में हुई है तब भिल राजा कासुमरा और मालून ने अपनी अपनी राजधानी में पहली बार ये आयुजिन किये थे तब से आज तक ये मेले उतने ही उत्सा से मनाई जा रहे हैं इस्सी तरह गुजराद में तरने तर और माधवपुर जैसे कई मेले बहुत मशूर है मेले अपने आप में हमारे समाज जीवन की उरजा का बहुत बड़ा स्रोत होते हैं आपके आसपास भी ऐसे ही कई मेले होते होंगे आधुनिक समय में समाज की पुरानी कडिया एक भारत सेष्ट भारत की भावना को मजबूत करने के लिए बहुत जरूरी है हमारी युवाओं को इन से जरूर जुड़ना चाहिए और आप जब भी ऐसे मेलों में जाएं वहां की तस्वीरे सोशल मीडिया पर भी शेयर करें आप चाहें तो किजी खास हैश्टेक का भी इस्तवाल कर सकते हैं इससे उन मेलों के बारे में दूसरे लोग भी जानेंगे आप कल्चर मिनिस्टरी की वेबसाइट पर भी तस्वीरे अप्लोड कर सकते हैं अगले कुछ दिन में कल्चर मिनिस्ट्री एक कमपडिशन भी शुरू करने जा रही है जहां मेलों की सबसे अच्छी तस्विरे बेजने वालों को इनाम भी दिया जाएगा तो फिर देर नहीं कीजिये मेलों में घुमिये उनकी तस्विरे साजा करिये और हो सकता है आपको इ ये एक एपिसोड में मैंने कहा था कि भारत के पास टॉइज एक्सपोर्ट में पावर हाउस बनने की पूरी ख्षमता है मैंने स्पोर्स और गेम्स में भारत की सम्रुद्य विरास्त की खास तोर पर चर्चा की थी भारत के स्थानिये खिलों ने परंपरा और प्रकृती द आपके साथ भारतिय खिलोनों की सफलता को शेर करना चाहता हूँ हमारे यंग्स्टर्स स्टार्ट अप्स और एंटरप्रस के बूते हमारी टॉइ इंडिस्ट्री ने जो कर दिखाया है जो सफलता है हासिल की है उसकी किसी ने कलपना भी नहीं की होगी आज जब भारतिय खिलोनों की बात होती है तो हर तरफ वोकल्फ और लोकल्ट की ही गुंच सुनाई दे रही है आपको यह जानकर भी अच्छा लगेगा कि भारत में अब विदेश से आने वाले खिलोनों की संक्या लगातार कम हो रही है पहले जहां तीन हजार करोड रुपे से जादा के खिलोने भार चे आते थे वहीं अब इनका आयात सत्तर प्रतिशत तक घट गया है और खुशी की बाद ये कि इसी दोरा भारत ने 2600 करोड रुपे से अधिक के खिलोनों को विदेशों में निरियात किया है जबकि पहले 300-400 करोड रुपे की खिलोने ही भार चाते थे और आपने जानते ही हैं कि ये सब कोरोना काल में हुआ है भारत के टॉय सेक्टर ने खुद को ट्रांस्फॉर्म करके दिखा दिया है इंडियन मैनिफेक्टरर्स अब इंडियन माइथालोजी, हिस्ट्री और कल्चर पर आधारी खिलोने बना रहे हैं देश में जगर जगर खिलोने के जो क्लस्टर्स हैं, खिलोने बनाने वाले जो छोटे छोटे उद्यमी हैं, उन्हें इसका भहुत लाव हो रहा है इन छोटे उद्यमियों के बनाए खिलोने अब दुनिया भर में जा रहे हैं भारत के खिलोना निर्वाता विश्व के प्रमुख ग्लोबल टॉय ब्रांज के साथ मिलकर भी काम कर रहे हैं मुझे ये भी बड़ा अच्छा लगा कि हमारा स्टार्ट अप सेक्टर भी खिलोनों की दुनिया पर पुरा ध्यान दे रहा है बेख्षेतर में कई मज़ेदार चीजे भी कर रहे हैं बैंगलोरू में शुमी टॉय नाम का स्टार्ट अप इको फ्रेंडली खिलोनों पर फोकस कर रहा है गुजरात में आर्किट जू कमपनी ए आर बेज फ्लेश कार्ड्स और ए आर बेज टूरी बुक्स बना रही है एक्टिविटी पजल्स की जरिये साइन्स टेक्नलोजी और मैस में बच्चों की दिल्चस्पी बढ़ाने में जूटी है मैं खिलोनों की दुनिया में शांदार काम कर रहे ऐसे सभी मेनिफेक्टर्स को स्टार्ट अप्स को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ आईए हम सब मिलकर भारतिये खिलोनों को दुनिया भर में और अधिक लोगप्रिये बनाएं इसके साथ ही मैं अभिभावकों से भी आगरह करना चाहूँगा कि वे अधिक से अधिक भारतिये खिलोने पजल्स और गेम्स खरीदे हैं साथियों क्लास्रूम हो या खेल का मैदान आज हमारे युवा हर खेत्र में देश को गवरवानवित कर रहे हैं इसी महीने पीवी सिंदु ने सिंगापूर ओपन का अपना पहला खिताब जीता है निरत चोपरा ने भी अपने बहतरीन प्रदर्शन को जारी रखते हुए वर्ल एतलेटिक चेंपियनशिप में देश के लिए सिल्वर मेडल जीता है आर्लेंड पेरा बेडमिंटन इंटरनेश्टन में भी हमारे खिलाडियों ने ग्यारा प्रदग जीत कर देश का मान बढ़ाया है रोम में हुए वर्ल कैड़ेट रेस्लिंग चेंपियनशिप में भी भारतिये खिलाडियों ने बहतरीन प्रदर्शन किया हमारे एथलिट सुरज ने तो ग्रेको रोमन इवेंट में कमाल ही कर दिया उन्हें ने 32 साल के लंबे अंतराल के बाद इस इवेंट में रेस्लिंग का गोल्ड मेडल जीता है खिलाडियों के लिए तो यह पूरा महिना ही एक्षन से भरपूर रहा है चेन्नई में 44 वे चेस अलिम्पियार की मेजबानी करना भी भारत के लिए बड़े ही सम्मान की बात है 28 जुलाई को ही इस टोनामेंट का सुभारम हुआ है और मुझे इसकी ओपनिंग सेरिमनी में शामिल होने का सौभागी मिला उसी दिन युके में कॉमन वेल गेम्स की भी शुरुवात हुई युवाज जोस से भरा भारतिय दल वहां देश को रिप्रेजेंट कर रहा है मैं सभी खिलाडियों और एटलिक्स को देश वास्चों की और से शुब कामना ही देता हूँ मुझे इस बात के भी खुशी है कि भारत फीफा अंडर 17 विमेंस वर्ल कब उसकी भी मैजबानी करने जा रहा है यह टूनामेंट अक्तुबर के आसपास होगा जो खेलों के प्रती देश की बेटियों का उत्सा बढ़ाएगा साथियों कुछ दिन पहले ही देश भर में दस्वी और बारवी कक्षा के प्रणाम भी गोशिद हुए है मैं उन सभी स्टूडेंस को बधाई देता हूँ जिनोंने अपने कठीन परिश्रम और लगन से सफलता अरजित की है महामारी के चलते पिछले दो साल बेहत चुनावती पुन रहे हैं इन परिश्थितियों में भी हमारे युवाओं ने जिस साहस और संयम का परिशे दिया वो अत्यन सरहानिय है मैं सभी के सुनारे भविश्की कामना करता हूँ मेरे प्यारे देश-बासियों आज हमने आज़ाजि के 75 साल पर देश की यात्रा के साथ अपनी चर्चा शुरू की थी अगली बार जब हम मिलेंगे तब हमारे अगले 25 साल की यात्रा भी शुरू हो चुकी होगी अपने घर और अपनों के घर पर हमारा प्यारा तिरंगा फैरे इसके लिए हम सब कुछ जुटना है आपने इस बार स्वतंत्रना दिवस को कैसे मनाया क्या कुछ खास किया ये भी मुझसे जुरूर साजा करिएगा अगली बार हम अपने इस अमृत पर्व के अलग अलग रंगों पर फिर से बात करेंगे तब तक के लिए मुझे आग्या दिए